Hello everyone, hello beautiful souls, JAI BHOLENATH। बहुत ज़्यादा ही मैं आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ये रीडिंग हम जो करने जा रहे हैं वो देखेंगे कि next 24 hours में आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स होने वाली हैं, क्या ये पर्सन फील करने वाले हैं, उनके दिल दिमाग में क्या चलने वाला है। ठीक है, <clears throat> चलो देखते हैं। और रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस जो है वो रीडिंग्स की मिलती रहे। Okay, the magician in reverse, judgement, hanged man, ठीक है। सो यहाँ पे एरीज, सजिटेरियस, लियो है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीज है, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो है एंड जेमिनी, एक्वेरियस, लिब्रा है। ऑल साइन वालों के लिए है, ठीक है। <clears throat> सो, um, यहाँ पे जो चीज़ मुझे दिख रही है एंड बॉटम में यहाँ पे द डेविल एनर्जी है, मतलब कैप्रिकॉर्न एनर्जी है। ओवरऑल एनर्जी मुझे दिखती है कि आप दोनों, uh, समय की चक्रव्यूह में बहुत बुरी तरीके से फंस गए हो। इवन 24 आवर्स तक भी ये एनर्जी रहेगी कि बहुत ज़्यादा फंस के रह जाओगे। दोनों एक दूसरे को हग करना चाहोगे, एक दूसरे से बात करना चाहोगे, एक दूसरे के साथ रिश्ते को, अ, नेक्स्ट स्टेप लेके जाना चाहोगे, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो चीज़ बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। और आई थिंक, अ, आप दोनों को लगेगा कि दोनों एक दूसरे के ऊपर गुस्सा हो या फिर नाराज़गी है या फिर चिड़चिड़ाहट है, बट मुझे मोस्टली ये लग रहा है कि, अम, आप दोनों चाहोगे एक दूसरे को next 24 hours में, बट शायद एक दूसरे के पास पहुंचना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। समय ही सही नहीं बैठेगा, समय की, अम, जो लहर है वो सही नहीं बैठेगी। और, अ, मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों जो हैं एक दूसरे के प्रति बहुत अट्रैक्शन फील करोगे next, next 24 hours के अंदर। वो चाहे फिजिकल अट्रैक्शन हो, वो चाहे सेक्सुअल अट्रैक्शन हो, मुझे स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फील होता हुआ यहाँ पे ज़रूर दिख रहा है। एंड, uh, यहाँ पे ऐसा लग रहा है <clears throat> आप दोनों एक दूसरे को कोई छोड़ना नहीं चाहते हो। मुझे 24 आवर्स के अंदर यही एनर्जी दिख रही है। आप तो नहीं छोड़ना चाहते, इवन वो पर्सन भी नहीं।
चलो ओवरऑल एनर्जी ये रहेगी और बाकी हम देख लेते हैं। अगर मैं बाकी फीलिंग्स यहाँ पे देखूँ तो मुझे मोस्टली लग रहा है कि तीन मेजर अरकाना आए हैं और मैं ब्लॉक एनर्जी से स्टार्ट करूँगी द मैनिफेस्टेशन. अगले 24 आवर्स मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ भी ये पर्सन एक्शन लेने की कोशिश करे, कुछ भी मैनिफेस्ट करने की कोशिश करे, वो उनके लिए बहुत डिफ़िकल्ट होगा, ठीक है? क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे वो हर एक चीज़ को कोशिश करेंगे इस रिश्ते में करने के लिए, बट सही कुछ नहीं होगा, राइट डायरेक्शन में कुछ नहीं जा पाएगा या फिर उनसे नहीं होगा। समझ रहे हो? ये इंसान ट्राई करेगा आपसे प्यार से भी बात करने के लिए, एटीट्यूड दिखा के बात करने के लिए, गुस्से में बात करने के लिए, हर एक तरीके से जैसे पॉसिबिलिटी हो सकता है ये इंसान ट्राई करेगा आपसे बात करने के लिए। बट इस इंसान से काफ़ी सारी चीज़ें नहीं होंगी, इस इंसान से जो है चीज़ों को आगे बढ़ाना नहीं होगा। इवन मुझे लगता है कि ये इंसान जो है बहुत ट्रिक्स अपनाएंगे, आपको झूठी बातें बोल के, प्यारी बातें बोल के अपने ओर अट्रैक्ट करने की भी कोशिश करेंगे, लेकिन वो भी नहीं होगी, फेल होगी। शायद आप उनकी रियल फेस देख लोगे या फिर अगर वो कोई झूठ बोलेंगे आप उसको पकड़ लोगे। तो इस तरीके से मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन जो है आपको मैनिफेस्ट करना इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। आपसे सही तरीके से आपके साथ चीज़ों को कंटिन्यू करना इनका बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है? क्योंकि वो शायद अपना रियल साइड ना दिखाए, वो आर्टिफिशियल साइड दिखाए, वो ऐसे दिखाएंगे। देखो मैं नहीं बोल रही हूँ कि वो झूठ दिखाएंगे, बट जितना है उससे ज़्यादा दिखाएंगे। अगर वो दिखाएंगे कि मैं अपने लाइफ में परेशान चल रहा हूँ, अगर वो बीस परसेंट परेशान है तो उसको वो पचास परसेंट दिखाएंगे, ठीक है? तो वही चीज़ मुझे लग रही है। और ये सब कुछ वो करेंगे टू गेन your sympathy, आपकी सिंपैथी पाने के लिए, जैसे आप उनको माफ़ कर दो, आप उनको छोड़ दो, इस तरीके से, ठीक है? एंड यहाँ पे एक चीज़ मुझे लग रही है जजमेंट कार्ड के साथ कि ये पर्सन जो है बड़ा ही you know उनका माइंडसेट ऐसा रहेगा कि वो हर एक चीज़ को ना बहुत जज करने लगेंगे, ठीक है? हो सकता है कि आप उनको जो भी बोलो वो वो ना समझ के कुछ दूसरा साइड समझ ले, उनके अंदर जो भी फीलिंग्स आए वो उसको ना समझ के कुछ दूसरा साइड समझ ले। तो next 24 hours में जो उनकी मेजर एनर्जी रहेगी ना, वो ऐसी रहेगी कि वो कुछ समझना नहीं चाहेंगे, क्योंकि ऐसा नहीं कि वो नहीं समझना चाहेंगे, उनकी माइंडसेट ही ब्लॉक रहेगी ना। कभी-कभी होता है ना कि हम जितना भी कोशिश कर ले हमें रिजल्ट नहीं मिलता है, क्यों? क्योंकि यही ही होता है, ऐसे ही इश्यूज़ क्रिएट होते हैं। तो वही है यहाँ पे, और कुछ इशू है नहीं कि ऐसा होगा वैसा होगा। तो यहाँ पे मुझे बेसिकली दिख रहा है कि आपके पर्सन का माइंडसेट जो है वो कुछ करे ना करे ऑटोमेटिकली थोड़ा सा ब्लॉक रहेगा, थोड़ा सा आप कुछ समझाने की कोशिश करो ना करो, ऑटोमेटिकली ये बहुत सारी चीज़ें जो है वो समझ नहीं पाएंगे। देखो, मुझे लगता है कि अगले 24 घंटे के अंदर ऐसी चीज़ें होगी जैसे आपको फील होगा आपकी प्रार्थनाएं सुनी गई है, आपका जो आंसू है, ठीक है, जैसे मैं पर्सनल रीडिंग में पर्सनल रीडिंग में भी बोलती हूँ, आपकी अगर 5 आंसू गिरे हैं तो इस इंसान का 50 आंसू गिरेगा अगले 24 घंटों में, ठीक है, क्योंकि आपकी तकलीफ ने भगवान ने देखा है आपकी तकलीफ को, तो उनको वो कैसे माफ़ कर देंगे, बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है हैंग्ड मैन के सिचुएशन के साथ इस इंसान के लाइफ में ग्रोथ नहीं आएगी अगले 24 आवर्स में। ये कोई भी चीज़ में ग्रोथ नहीं आएगी, सिर्फ ये नहीं कि ये रिश्ते में ग्रोथ नहीं आएगी या फिर इस रिश्ते में वो टेंशन रहेगी, नो, कोई भी चीज़ में ग्रोथ नहीं आएगी, उनकी चीज़ें स्टक रहेगी, ठीक है। <clears throat> देखो, यहाँ पे मुझे लगता है कि ये पर्सन अगले 24 आवर्स के अंदर आपको सेफ फील करवाने की कोशिश करेंगे। देखो इस बार तुम मेरे पास आ सकते हो, इस बार मैं जेन्युइन हूँ, इस बार मैं तुम्हें हर्ट नहीं करूँगा या फिर नहीं करूँगी। तो सेफ फील आपको वो करवाने की कोशिश कर सकते हैं। उनको एक कोशिश रहेगा क्योंकि मे बी उनको पता है कि आप ऐसा ही फील करते हो कि ये इंसान बदलने वाला है नहीं, मुझे बार बार हर्ट करता रहता है, तो आप ऐसा ही फील करते हो, उनको वो चीज़ पता है, ठीक है। एंड बहुत पेशेंसली ये आपका प्यार पाने के लिए वेट भी करने वाले हैं अगले 24 आवर्स तक, ठीक है, क्योंकि जितना उन्होंने आपको वेट करवाया है उनके हिसाब से उसका आधा भी अगर वो वेट करे तो बहुत ज़्यादा है। और वो जेन्युइनली सोचेंगे हाँ ठीक है, मैंने इसको वेट करवाया, मतलब तुम्हें, मैंने तुम्हें बहुत वेट करवाया प्यार देने के लिए, चीज़ें सही करने के लिए। <clears throat> अब अगर मैं थोड़ा सा तुम्हारे लिए वेट करूँ तो क्या इशू है, कुछ भी इशू तो नहीं रहेगा। तो वो वेट कर सकते हैं, ठीक है। एंड जो मैंने बोला कि मुझे कहीं पे भी ऐसा नहीं लग रहा है कि वो गिव अप करके मूव ऑन करेंगे। उन्होंने अगर एक चीज़ सोचा है कि मुझे वेट करना है तो कम से कम 24 आवर्स में तो वो इस रिलेशनशिप में गिव अप नहीं करने वाले हैं। कैसे भी हो जाए, चाहे उनको परेशानी भी क्यों ना हो, वो थोड़ा सा वेट ज़रूर करेंगे आपके लिए, थोड़ा सा क्या 60 टू 70% वो कोशिश करेंगे। <clears throat> कोई ऐसी बहुत ज़्यादा गहरी बात ये पर्सन आपके सामने लेके आ सकते हैं, ठीक है। ऐसी कोई गहरी बात, ऐसी कोई बात मुझे लग रही है जहाँ पे आपने शायद एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि वो आपके लिए ऐसा करेंगे, ठीक है। <clears throat> मुझे बिल्कुल ऐसा कुछ होता हुआ दिख रहा है जैसे वो आउट ऑफ नेचर जाके वो कुछ करने वाले हैं। उनका नेचर वो नहीं होगा, लेकिन वो ऐसा कुछ ट्राई करेंगे करने के लिए और आपको फील होगा कि ये इंसान मेरे लिए ये भी कर सकता है, मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था। सो कुछ सेक्रीफाइस बोलो या फिर कुछ भी बोलो, सो ये मुझे दिखता है ये इंसान का आपके लिए करना। अ, देखो मुझे लगता है कि बात कम्युनिकेशन इज़ इम्पॉर्टेंट। तो next 24 hours के अंदर ये अपने साइड से जितना हो सके बात करने की कोशिश करेंगे, मतलब उनके दायरे से निकल के जितना हो सके। ऐसा नहीं कि वो इतना खुल के बात करेंगे कि आपको फील होगा कि क्या हो गया ये इंसान इतना खुल के बात कर रहा है, ऐसा शायद ना हो। लेकिन उनके हिसाब से वो जितना बात कर सकते हैं, उनके हिसाब से वो जिस जितना आपको अटेंशन दे सकते हैं, वो उतना करने की कोशिश करेंगे। सो, अ, वो अपना सेफ साइड खेलेंगे कि मैंने ये कर दिया, अब पता नहीं देखते हैं क्या होता है, ठीक है। चलो मैं आपके लिए कार्ड निकालती हूँ। <clears throat> बहुत पैशन मुझे दिख रही है अगले 24 आवर्स, 24 घंटों तक इनकी जो फीलिंग्स है मुझे बहुत पैशनेट दिख रही है। जैसे किसी के लिए ना वो आग दिल में फील होना, मतलब किसी को भूलना इतना इजी नहीं है, एक पर्सन को जैसे आप इनको भूल नहीं पाते हो, उस तरीके से मुझे उनकी एनर्जी दिख रही है। एक आग जैसे उनके अंदर रहेगी, एक फीलिंग्स उनके अंदर रहेगी, ठीक है, वो चीज़ मुझे दिख रही है। नेक्स्ट हमारे पास है the wheel of fortune, the moon. क्या बात है, आज बहुत ज़्यादा मेजर अरकाना कार्ड आ रहे हैं। तो जो भी ये इनकी फीलिंग्स है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग और मेजर फीलिंग्स रहने वाली है next 24 hours तक, इतना मैं आपको बता देती हूँ। नाइट ऑफ कप्स, ठीक है, ब्यूटीफुल। पाइसिस एनर्जी बहुत है और मैं आपके लिए कार्ड निकालती हूँ। पेज ऑफ पेंटिकल्स, अपॉर्चुनिटी आपके लिए मुझे दिख रही है कि आप जो तलाश में थी ना, कब मुझे मौका मिलेगा मैं इस इंसान से बात करूं, या फिर कब मुझे मौका मिलेगा मैं इस इंसान के साथ कुछ अपनी बातें शेयर करूं, कुछ करूं। सो आपको वो मौका मिलने वाला है। आपको सिर्फ वो नहीं, आपको अपने लाइफ में कुछ चीज़ों में एक अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, वो चाहे करियर में हो, पैसों में हो, लव रिलेशनशिप्स में हो। 24 आवर्स तक आपको काफ़ी सारी मुझे अपॉर्चुनिटी मिलती हुई दिख रही है। सो इसको आप बहुत अच्छे से यूज़ भी करना, ठीक है। फीलिंग्स की अगर मैं बात करूँ तो मून का कार्ड है। आप दोनों के बीच में ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो सकता है, कुछ इल्यूजन, जैसे उन्होंने नहीं बोला होगा बट आपको लगे लगेगा कि उन्होंने बोला है।
आपने नहीं सोचा होगा, आपने नहीं बोला होगा, उनको लगेगा आपने बोला है। सो कुछ मुझे इस तरीके से दिख रहा है ना कि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग आप दोनों के बीच में हो सकती है। और डोंट वरी, ये मिसअंडरस्टैंडिंग बिल्कुल जितनी जल्दी होगी उतनी जल्दी ख़त्म भी हो जाएगी, क्योंकि मिसअंडरस्टैंडिंग होता है ख़त्म हो जाता है। जब रिलेशनशिप बहुत स्ट्रांग होता है तो कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग काट नहीं पाता है, होता है ख़त्म हो जाता है। तो डोंट वरी अबाउट इट। लेकिन हाँ, मुझे एक चीज़ दिख रही है कि अ, किसी के सामने कुछ मत बोलना, कोई लॉयल फ्रेंड सोच के जाके ये मत बोलना कि देखो हम दोनों के बीच में ये हुआ है, तो शायद वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इल्यूजन मुझे किस तरीके का दिख रहा है जो कि इमोशनली आप दोनों को डैमेज करेगा, आप भी हर्ट होंगे, वो भी हर्ट होगा आपके पर्सन। और किसी ने किसी का इंटेंशन नहीं होगा, आपका नहीं होगा उनको करने का, उनको नहीं होगा आपको करने का, एक मिसअंडरस्टैंडिंग के तहत ये सब चीज़ें हो जाएगी, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे द व्हील ऑफ फॉर्च्यून, मुझे लगता है कि this person really believe in destiny, किस्मत में क्या है, किस्मत में क्या लिखा है, वो सारी चीज़ों में ये पर्सन शायद बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं। एंड व्हील ऑफ फॉर्च्यून के साथ मुझे लगता है कि वो चाहेंगे कि आप दोनों की किस्मत में जो भी सिचुएशन चल रही है ना, जो भी ब्लॉकेजेस है वो हटे और आप दोनों साथ हो। मतलब चेंज की उनको बहुत स्ट्रॉन्ग एक्सपेक्टेशन है कि चीज़ें बदले। और आपके पर्सन ना इस रिलेशनशिप में थोड़ी सी अनकंफर्टेबल हो रहे हैं। आप तो हो रहे हो, लेकिन ये थोड़ी सी अनकंफर्टेबल हो रहे हैं क्योंकि उनको लगता है बहुत सारी चीज़ें चल रही है, बहुत सारे इश्यूज़ है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। मतलब स्मूथ रिलेशनशिप के लिए लड़का लड़की या फिर आप सेम जेंडर की क्यों ना हो, होते हैं, नॉर्मल रिलेशनशिप चलता है, शादी हो जाती है नॉर्मल, ठीक है, और फिर शादी के बाद चीज़ों को कंटिन्यू करना है, ये जो नॉर्मल चीज़ें हैं। लेकिन उनको लगता है कि इस रिश्ते में इतने सारे इश्यूज़ हैं, वो खुद बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, वो कितना कुछ फेस करेंगे। कुछ चीज़ें उनकी गलती की वजह से, कुछ चीज़ें ना चाहते हुए मे बी आपकी वजह से हुआ है, ठीक है। प्रपोजल के साथ मुझे लगता है कि नेक्स्ट नाइट ऑफ कप्स है, आपको अपॉर्चुनिटी चाहिए और उस इंसान आपको अपॉर्चुनिटी देंगे। So it's all about the proposal. Guys, अभी तक अगर आप ये रीडिंग देख रहे हो तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज़ रीडिंग को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपको ज़रूर प्रेस करना है, ठीक है। चलो, सो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रपोजल वो आपको दे सकते हैं, प्रपोज कर सकते हैं। प्रपोज करना जो सुनने में ही बड़ा अच्छा लगता है, प्रपोज, ऑफर जो आप बोलते हो, बहुत टाइम से उन्होंने शायद आपको प्यार नहीं दिया है या फिर बहुत टाइम से शायद उन्होंने आपसे प्यार से बात नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है जैसे वो आपसे प्यार से थोड़ा बात करेंगे, आपका हालचाल पूछेंगे, कैसे हो, क्या कर रहे हो, ये सब चीज़ें जो है वो पूछने वाले हैं, शायद पूछ सकते हैं, ठीक है। चलो, शायद मैं रीडिंग जो है और लंबा ना करूं, बिकॉज़ कहीं ना कहीं मेरा इंट्यूशन बोल रहा है कि रीडिंग को आज शॉर्ट ही रखूं। शायद आप में से बहुत सारे लोगों की यही इंट्यूशन है, रीडिंग शॉर्ट, पता नहीं, बट मुझे यही इंट्यूशन आ रहा है, तो मैं और ज़्यादा लंबा नहीं खींचूँगी, ख़त्म कर दूँगी। शायद एक और वीडियो डालूँ मैं आज, ठीक है। केमिस्ट्री, हम्म, रिलेशनशिप में जो स्पार्क होना चाहिए मुझे वो दिख रहा है। आप दोनों के बीच में आज ये रिलेशनशिप में एक स्पार्क होगी। अम, देखो वो जो केमिस्ट्री होता है आप सबको पता है वो कैसा होता है, बट एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है ना। तो ये रिश्ते में 24 आवर्स के अंदर वो एक्सप्लेन नहीं किया जाएगा, लेकिन वो चीज़ बड़ा फील होगा, वो स्पार्क, वो एक दूसरे के हाथ पकड़ के चलना, वो एक दूसरे का टच फील करना, एक दूसरे को देखना, फ़ोन पे देखना, वीडियो कॉल करना, मिलने के लिए बेकरार होना, मुझे वो सब चीज़ें दिख रही है। सो next 24 hours के अंदर आप दोनों के बीच में जो स्ट्रॉन्ग केमिस्ट्री है वो बाहर आ सकती है, जिस चीज़ की वजह से जितनी पुराने इश्यूज़ है, जितनी पुराने नेगेटिविटी है, वो सारे निकल के आप दोनों पॉजिटिवली आगे बढ़ सकते हो। अच्छी बात है ना। इल्यूजन का कार्ड आया था, अब लुक बियॉन्ड इल्यूजन का कार्ड है, मतलब ये कि आप दोनों के बीच में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो सकती है, ट्राई करना। देखो जो भी कहीं सुनी बातें, बातों के ऊपर बिलीव मत करना, या फिर आपको कोई कुछ नहीं बोलता, सिर्फ जो बोलते हैं यही बोलते हैं, तो नो, डोंट बिलीव, क्योंकि इंसान कभी-कभी कुछ भी बोल जाता है लेकिन बाद वो उसको मीन नहीं करता है और बाद में उसको समझ भी आ जाता है, राइट। सो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि उसी तरीके से जो भी आपको 24 आवर्स के अंदर जो भी चीज़ों में उनके ऊपर गुस्सा आएगा, ये सोच लेना कि दिस इज़ नॉट राइट या फिर ये सही नहीं है, चीज़ें बदलेगी, ठीक है, या फिर सिचुएशन कुछ और है, हमें दिखाई नहीं पड़ रहा है। तो कोई भी बातों के ऊपर बिलीव करके गुस्सा मत करना एक दूसरे के ऊपर next 24 hours में। दिस इज़ अ वार्निंग, ठीक है। कमिटेड रिलेशनशिप, डेफिनेटली रिलेशनशिप होगा तो कमिटमेंट आपको मिलेगा, अ, क्योंकि मे बी यहाँ पे बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम ये है कि रिलेशनशिप तो है, बंदा बंदी प्यार तो करता है या फिर करती है, शादी का कमिटमेंट नहीं दे पाता, आगे बढ़ने का कमिटमेंट नहीं दे पाता। So it's all about commitment issue and वो आपको मिल जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको कमिटमेंट मिलने के लिए, बहुत जल्दी मिल जाएगा। इवन कुछ लोगों का next 24 hours के अंदर भी कमिटमेंट मिल सकता है। थोड़ी सी मैं आपके लिए कार्ड निकालती हूँ।
और सिर्फ ऐसा नहीं कि कोई पर्सन बोलेगा कि सी मैं तुम्हें कमिटमेंट दे रहा हूँ या फिर दे रही हूँ शादी का या फिर प्यार का, मीन नहीं करता होगा तो क्या है, मतलब वो एक फीलिंग्स है जो अंदर से आनी चाहिए और वो आएगी ज़रूर आपके पर्सन को। सिर्फ बोलने से क्या होता है, नथिंग। आपके लिए क्या मैं कार्ड देखूँ, वन सेकेंड। स्टेबिलिटी, अब इससे आप अंदाज़ा लगा लो, आप स्टेबिलिटी चाहते हो, आपको स्टेबिलिटी मिलेगा, मुझे जितना समझ आ रहा है, ठीक है। एंड ये स्टेबिलिटी आप मैरिज को लेके चलो या फिर अच्छे से बात करने को लेके चलो, जो भी। सो, मुझे यहाँ पे वही लग रहा है, चाहते हो मिलेगा, ठीक है। मैसेजेस एक दो देख लेते हैं। ओके, ये मैसेजेस है। I miss you more than you know, तुम्हें जितना पता है उससे कहीं ज़्यादा मैं तुम्हें मिस करता हूँ या फिर मिस करती हूँ। होता है ना वो चीज़ें, इंसान कभी-कभी दिखा नहीं पाता है बट हद से ज़्यादा वो मिस करने लगता है या फिर प्यार करता है। सो, मुझे लगता है कि 24 घंटे के अंदर वो ये चीज़ आपको बता पाएंगे कि वो आपको कितना मिस करते हैं, या फिर आपको पता नहीं है, यहाँ से देख लीजिए, तुम्हें जितना पता है उससे कहीं ज़्यादा मैं तुम्हें मिस प्यार करता हूँ या फिर करती हूँ। दैट्स इट गाइज, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई। लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली रीडिंग पे, तब तक अपना ख्याल रखें। बाय।